शराब पीकर गाड़ी चलाना पढ़ेगा मेंगा, कानून में कितनी मात्रा में शराब पीकर गाड़ी चलाना अलाउड है, क्या शराब पीने के बाद माउट स्रेशनर या ब्रश करके गाड़ी चलाएंगे तो पुलिस को पता नहीं लगेगा, ड्रिंक एंड ड्राइब केस म में आपका स्वागत करता हूँ भारत में शराब पीकर गाड़ी चलाने पर पती बंद है आकड़ों से पता चलता है कि एकसीडेंट का सबसे पर्मुक कारण शराब पीकर ड्राइविंग करना है और भारत में इसका आकड़ा दुनिया में सबसे ज़्यादा है हर साल करीब 1,34 लोगों के हुए एकसीडेंट में 70% शिर्फ सराब की वजए से ही मारे जाते हैं भारत के कानून में एलकोहल की एक लिमिट से बाहर शराब पीकर ड्राइव करना एक कानूनन अपराद है यानि एक निश्चित मातरा में अगर आप शराब पीकर गाड़ी चलाएंगे तो द अपने साथ कई लोगों की जान को दाव पर लगाते हैं अब हम बात करते हैं क्या शराब पीने के बाद माउथ फ्रेशनर या ब्रश करके गाड़ी चलाएंगे तो पुलिस को पता नहीं लगेगा जी नहीं दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है ट्रैफिक पुलिस के पास बक बात करते हैं कि कानून में कितनी मातरा में शराब पीकर गाड़ी चलाई जा सकती है आम तोर पर 300 ml के रेगुलर बियर या एक पॉइंट में 4 फीसदी एलकोहल रहता है या टोटल 13.2 ml एलकोहल होता है वही एक 30 ml की रेगुलर विस्की में 43 फीसदी एलकोहल या 12.9 ml एलकोह होता है इसके अलावा 100 ml रेगुलर वाइन में 12 फीसदी या 12 ml एलकोहल होता है ट्रैफिक पॉलिस के अनुशार कोई शराब पीकर गाड़ी चला रहा है या नहीं इसका पता ब्रेटलाइजर की मदस से ब्लड एलकोहल कंटेंट के जरिये किया जा सकता है यदि ड्राइवर क के ब्लड में एलकोहल कंटेंट की मात्रा 100 ml में 0.03 पतिशत यानि की 30 mg होती है तो यह सेफ है यदि ड्राइवर इससे ज़्यादा मात्रा में शराब पीकर गाड़ी चला रहा है तो उस पर कानूनी कारेवाही की जा सकती है तो अब हम बात करते हैं ड्रिंक एंड ड्राइव केस में अगर आप फस्ते हैं तो आपको क्या सजा मिलेगी भारत में अगर कोई ड्रिंक एंड ड्राइव के केस में फस्ता है तो उस पर ट्रैफिक पुलिस द्वारा मोटर विकल एक की धारा 185 लगाई जाती है जिसके चलते आपका वहन मोटर विकल एक की धारा 207 के तहत जब्त किया जा सकता है ट्रैफिक पुलिस द्वारा गाड़ी को जब्त किये जाने के बाद ड्राइवर को सभी दस्तावेजों को कोड में पेश करना होता है इसमें 6 महीने तक की जेल या 10,000 रुपे तक का जुमाना या दोनों हो सकते हैं अब हम बात करते हैं शराब पीने में 200 ml ब्लड एलकोहल कंटेंट का हिस्सा होता है इस रिसर्च के दोरां शोत करताओं ने पाया कि 9.5 ml का एलकोहल का नशा उतरने में लगबग एक घंटे का समय लगता है यानि एक पॉइंट बीर पीने के बाद ड्राइवर को कम से कम 90 मिनट का इंतिजाद जरूर करना चा के बाद ही गाड़ी को चलाना चाहिए और अगर आपका इस इंफोमेशन से लेटिड कोई भी प्रशन है तो मुझे कमेंट बोक्स में लिखिए कोई भी इंफोमेशन मिसना हो इसके लिए मेरे चैनल को सब्स्राइब करें मैं एड़ोकेट योगेश अगरवाल आपके सुन जै भारत